Evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल राज Technical Analysis. आज का डेट है 4 जनवरी 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं वो है ईपीएल। क्या करना चाहिए इस शेयर पे? rbl Bank जो मेरे पार्ट ऑफ 2 लैक्स का जो मैंने पोर्टफोलियो बनाया सीरीज, उसमें भी पार्ट था जिसमें मैंने प्रॉफिट बुकिंग सही टाइम पे की थी और सारे सब्सक्राइबर मेरे प्रॉफिट में हैं। अगर मेरे rbl Bank के वीडियोस वो रेगुलरली देख रहे हैं और सपोर्ट और रेजिस्टेंस अगर उन्होंने फॉलो किया रहेगा, सपोर्ट पे बाई किया रहेगा, 200 के पास बेचा रहेगा, तो आज देखिए rbl Bank कहाँ पे है। बात करेंगे जस्ट डायल। अगर आपने मेरा पिछला वीडियो ज़रूर देखा रहेगा तो 700 से 900 का टारगेट अचीव हुआ। जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, वीडियो अगर आप लोग देखेंगे तब भी आपको कहीं ना कहीं प्रॉफिट मिलेगा। मैं आपको you know आंख बंद करके ये शेयर ले लो, ये शेयर का ये टारगेट है, ये शेयर बाई कर लो, इसका ये टारगेट है, कभी नहीं बोलता हूँ। मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं अगर वो पूछते भी है ये शेयर का क्या टारगेट है, मैं हमेशा बोलता हूँ giving target is always a wrong practice. आप सपोर्ट रेजिस्टेंस बता सकते हैं, टारगेट कभी नहीं दे सकते। टारगेट देना मतलब आप ये बता रहे हैं कि आप बोल रहे हैं कि ये शेयर का वैल्यू ये प्राइस होगा, वो तो होगा, वो कभी भी हो सकता है। कोई भी शेयर पकड़ो 200 का है, मैं बोलूँगा 400 हो सकता है, बट वो कभी होगा ये कोई नहीं बता सकता। मैं जो आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस दे रहा हूँ वो एज पर ग्राफ दे रहा हूँ और जो कि बहुत ही जेन्युइन रहता है। तो वीडियो ज़रूर पूरा देखिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलता है जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करता है। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूँ। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी यह है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी यह है कि मैं यहाँ पे हर Friday, Saturday, Sundays monthly preview बनाता हूँ। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं अगर वो इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो उनको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए जहाँ पिछले महीने इन्हीं तीनों शेयर्स का मैंने मंथली प्रीव्यू किया था। तीनों के तीनों शेयर अगर आप देखेंगे 200 डे ईएमए के नीचे ही चल रहे। ईपीएल, epl कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। ईपीएल का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 2 दिसंबर 2021 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी दो सौ दो रुपये सिक्सटी फाइव पैसे। Support one one nine zero, support two two hundred, support three two hundred ten, resistance one two hundred twenty, resistance two two thirty, resistance three है टू फिफ्टी का। ईपीएल आज के डेट पे अगर आप देखेंगे 4 जनवरी 2022 इसकी जो क्लोजिंग हुई है 206.45।
Support one one ninety, support two दो सौ, सपोर्ट थ्री दो सौ दस, resistance one two twenty, resistance two two thirty और रेजिस्टेंस थ्री है टू फिफ्टी। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे ये two four, two hundred fourteen rupees है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो है वन नाइन्टी टू, जो कि ऑलमोस्ट सपोर्ट वन है, जो मैंने पिछले महीने दिया था। इस महीने भी आपको वन नाइन्टी का ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दे रहा हूँ। बात करेंगे rbl Bank के बारे में। rbl Bank कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे ज़रूर देखिए। आरबीएल का मैंने जैसे वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वीडियोस पूरा देख रहे हैं वो डेफिनेटली प्रॉफिट में रहेंगे, वो तो नुकसान पे नहीं रहेंगे। आरबीएल का मैंने जो स्टॉक मार्केट का जो मैंने एक वीडियो बनाया हुआ, एक सीरीज़ बनाई हुई है टू लैक्स के पोर्टफोलियो, उसमें भी पार्ट लिया था, उसमें भी मैंने इसे बाई किया था, सही टाइम पे प्रॉफिट बुक की थी, पाँच छः रुपये और बढ़ा था और उसके बाद आप देखिए कहाँ तक आ चुका है। जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं हो सकता कि आप उसके सबसे लोएस्ट में ही बाई करेंगे और सबसे हाईएस्ट में उसका सेल करेंगे। rbl Bank अगर मैंने लास्ट टाइम इसका वीडियो बनाया था दो दिसंबर 2021 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 192.05, सपोर्ट वन 140, सपोर्ट टू 160, सपोर्ट थ्री 180, रेजिस्टेंस वन 200, रेजिस्टेंस टू 220, रेजिस्टेंस थ्री था 240 का। rbl Bank आज के डेट पे अगर आप देखेंगे 4 जनवरी 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 130.85, सपोर्ट 100, सपोर्ट 215, सपोर्ट 330, रेजिस्टेंस वन 145, रेजिस्टेंस टू 160 और रेजिस्टेंस थ्री है 180 का। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं यह है two hundred five rupees forty पैसे और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो है one twenty three point eight zero. Two hundred five का जो मैंने दिया था रेजिस्टेंस वन ये अचीव किया। rbl Bank लास्ट टाइम भी इसका वीडियो बनाने के टाइम ये 192 पे था, तभी भी आपको इसको रेजिस्टेंस जोन रखा था, 180 का सपोर्ट था, 200 तक का रेजिस्टेंस था, ये 200 तक आया और उसके बाद वहां से उसने जो रिवर्सल लिया, आज आप देखिए वो सपोर्ट वन भी तोड़ के नीचे में अभी मिल रहा है आपको। बात करेंगे just dial. Just dial company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। जस्ट डायल का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था दो दिसंबर 2021 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी seven hundred seven rupees sixty five पैसे, support one six fifty, support two seven hundred, support three seven fifty, resistance one eight hundred, resistance two eight fifty और रेजिस्टेंस थ्री नाइन हंड्रेड का था। जस्ट डायल आज के डेट पे 4 जनवरी 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 813.85, सपोर्ट वन सेवन हंड्रेड थोड़ा सा बढ़ा रहा हूँ, सपोर्ट 750, सपोर्ट थ्री 800, बट रेजिस्टेंस वन भी है 800, रेजिस्टेंस टू 850 और रेजिस्टेंस थ्री है 900। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे ये है 897.40 की, जो कि है ऑलमोस्ट सपोर्ट रेजिस्टेंस थ्री के पास, और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है वो है सेवन हंड्रेड रुपीज़, जो मैंने पिछले महीने आपको सपोर्ट टू दिया था, एग्जैक्ट सपोर्ट टू पे उसने क्लिक टच किया और वहां से उसने रिवर्सल दिया, रेजिस्टेंस थ्री ऑलमोस्ट टच करके वापस अपने सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे आ चुका है।
इसके लिए मैं आपको बोलता हूँ वीडियो पूरा देखिए, पूरा सुनिए। आपको ये इन्फॉर्मेशन मैं हमेशा देता हूँ। मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कितने काम करते हैं आप खुद 10 वीडियो निकाल के चेक कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा। मैं जैसे मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, ये शेयर बाई कर लो, ये शेयर सेल कर दो, ऐसे वीडियोस नहीं बनाता हूँ मैं। आपको जो भी वीडियोस बनाता हूँ वो as per graph, as per analysis ही बनाता हूँ। इसके लिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ 80% मेरे वीडियोस के सपोर्ट और रेजिस्टेंस आप देखिए हमेशा काम करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पे फॉरवर्ड कीजिए जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुँच सके। Thank you so much, have a nice day.